Hi friends, welcome to Lucky Exam YouTube channel. English grammar के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है time and tense. Time and tense पे हम एक्सरसाइज करेंगे स्पॉटिंग एरर्स का। इसके पहले भी हमने टाइम एंड टेंस का वीडियो बनाया था जिसमें हमने रूल्स बताए थे, एग्जाम्पल्स विथ एक्सप्लेनेशन। आपने अगर उस वीडियो को नहीं देखा हो तो प्लीज़ ज़रूर देखें। उस वीडियो को समझने के बाद उसमें जो रूल्स बताए गए उसे समझने के बाद आपके लिए ये स्पॉटिंग एरर करना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Question number 1. Yesterday I met an old friend when I am going to the market. ये सेंटेंस हमारा येस्टरडे से स्टार्ट हो रहा है। येस्टरडे मतलब बीता हुआ कल, जो समय बीत चुका है, यानी बीता हुआ कल मीन्स पास्ट टेंस। ये हमारा किस फॉर्म में है? पास्ट फॉर्म में है। आई मेट, अगेन हम पास्ट फॉर्म यूज़ कर रहे हैं। I met an old friend when I am going. आगे हमने एम यूज़ किया। ये सेंटेंस हमारा पास्ट टेंस में है तो हम यहाँ एम की जगह क्या यूज़ करेंगे? इसकी जगह हम वाज यूज़ करेंगे। Yesterday I met an old friend when I was going. I am going की जगह हम आई वाज गोइंग यूज़ करेंगे टू द मार्केट। तो हमारा एरर पार्ट है बी, यहाँ एम की जगह वाज यूज होगा। Answer is B. Question number 2. The criminal was sentenced to death and was hung for his crime. ये सेंटेंस हमारा पास्ट फॉर्म में है। द क्रिमिनल के साथ हम वाज यूज़ कर रहे हैं, देन वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ कर रहे हैं, तो ये हमारा पास्ट फॉर्म में है। To death and was hung for his crime. यहाँ हम वर्ब जो यूज़ कर रहे हैं ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है, हंग यूज़ कर रहे हैं। लेकिन इसका मतलब क्या होता है? हैंग एक वर्ड है, H A N G hang, इसका मतलब होता है एच ए एन जी, इसका मतलब होता है लटकाना या फांसी देना। जब हम इसे लटकाने के सेंस में यूज़ करते हैं तो इसका सेकेंड फॉर्म होता है H U N G hung, H U N G, और इसका थर्ड फॉर्म भी H U N G hung होता है। लेकिन अगर इस वर्ड को हम फांसी देना के सेंस में यूज़ करते हैं तो इसका second form H U N G E D hunged and third form भी H U N G E D hunged होता है। इस सेंटेंस में हम क्या बात कर रहे हैं? फांसी देने की बात कर रहे हैं, क्रिमिनल को फांसी देने की बात कर रहे हैं। तो यहाँ हम कौन सा वर्ड यूज़ करेंगे? हंग की जगह हम हैंग यूज़ करेंगे, तो ये पार्ट हमारा सही होगा। यहाँ हम हंग के जगह क्या यूज़ करेंगे? H N G E D. ये हमारा पार्ट, ये हमारा एरर पार्ट है। तो हमारा एरर पार्ट है C. Answer is C. Question number 3. The vehicle which is stopped by the policeman contain a number of smuggled watches.
इस सेंटेंस में एरर कहाँ है? The vehicle which is stopped by the policeman contain. यहाँ जो हम कंटेन वर्ड यूज़ कर रहे हैं इससे हमें पता चल रहा है कि हमारा सेंटेंस किस फॉर्म में है, पास्ट फॉर्म में है। हमारा सेंटेंस पास्ट फॉर्म में है, बीते हुए समय की घटना का जिक्र कर रहे हैं हम। बीते हुए समय की बात करने के लिए यहाँ जो हम इज यूज़ कर रहे हैं ये गलत है। इसकी जगह हमें क्या यूज़ करना होगा, वाज। इसके जगह हम वाज यूज़ करेंगे तो ये पार्ट हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि ये सेंटेंस हमारा पास्ट फॉर्म में है तो हमारा जो वर्ब यूज़ होगा सेंटेंस में जो भी हमारा वर्ब यूज़ होगा वो पास्ट फॉर्म में होगा। तो यहाँ हम इसके जगह वाज यूज़ करेंगे तो ये पार्ट हमारा सही हो जाएगा। तो answer is A. Question number 4, although it is summer now the weather at the hill station was quite pleasant. Although it is summer, सही है, ये हमारा प्रेजेंट फॉर्म में इज यूज कर रहे हैं। Now the weather at the hill station was, एक जगह हमने इज यूज किया, दूसरी जगह हमने वाज यूज किया। ये सेंटेंस हमारा किस फॉर्म में है, प्रेजेंट फॉर्म में है। प्रेजेंट की बात को, वर्तमान की बात को बोलने के लिए हम प्रेजेंट टेंस का यूज़ करेंगे। ये वाज हमारा पास्ट फॉर्म है। पास्ट टेंस में हम वाज और वेयर का यूज़ करते हैं, प्रेजेंट में हम वाज का यूज़ नहीं करते हैं। यहाँ जो हमने वाज यूज़ किया ये हमारा एरर है। इसकी जगह हम क्या यूज़ करेंगे, इसकी जगह हम इज यूज़ करेंगे, तो ये पार्ट हमारा सही हो जाएगा। तो हमारा एरर पार्ट है C, answer is C. Question number 6, Subha had been at school but she did learn nothing there. इस सेंटेंस में एरर कहाँ है? सुबह हैड बीन, ये हैड बता रहा है कि हम पास्ट टेंस में सेंटेंस को बना रहे हैं, पास्ट फॉर्म में, at school but she did learn. Did के साथ हम क्या यूज़ कर रहे हैं, लर्न यूज़ कर रहे हैं, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ कर रहे हैं। रूल वाले वीडियो में हमने आपको बताया था कि डू, डज और डिड, इस तीनों के साथ हमेशा हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे। हमेशा याद रखें कि इसके साथ वर्ब का अदर कोई भी फॉर्म नहीं यूज़ करना है। जब भी डू, डज, डिड आएगा तो इसके साथ हमेशा हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही यूज़ करेंगे। यहाँ हम गलती क्या कर रहे हैं, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ कर रहे हैं। यहाँ क्या यूज़ करना है हमें, learn. She did learn nothing there, तो ये पार्ट हमारा सही हो जाएगा। एरर पार्ट हमारा सी है, answer is C. Question number 7, motion sickness is affecting women more often than man, but the reason is unknown. इस सेंटेंस में एक नॉर्मल फैक्ट को बोलने की बात है। ये जनरल ट्रूथ, नॉर्मल फैक्ट के लिए हम किस टेंस का यूज़ करते हैं, प्रेजेंट टेंस का। मोशन सिकनेस जो जनरली क्या होता है कि ये औरतों को ज़्यादा प्रभावित करता है मर्दों की अपेक्षा, तो ये कॉमन फैक्ट है। कॉमन फैक्ट को, जनरल ट्रूथ को एक्सप्रेस करने के लिए हमेशा हम प्रेजेंट टेंस का यूज़ करते हैं। और प्रेजेंट टेंस का कौन सा फॉर्म? Present indefinite tense. तो यहाँ हम क्या यूज़ करेंगे? Motion sickness is affecting women more often than man, but the reason is unknown. यहाँ हम इज अफेक्टिंग, ये स्ट्रक्चर बता रहा है कि ये कौन सा स्ट्रक्चर है? Present continuous tense, verb plus I N G. ये अफेक्टिंग क्या? वर्ब प्लस आई एन जी। तो ये हमारा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस में है, लेकिन जनरल ट्रूथ के लिए हम कौन सा टेंस यूज़ करते हैं? Simple present tense. तो यहाँ हम इज अफेक्टिंग के जगह क्या यूज़ करेंगे? ये पूरा काटेंगे, इज अफेक्टिंग, इसके जगह हम क्या यूज करेंगे? अफेक्ट्स, मोशन सिकनेस अफेक्ट्स। तो ये पार्ट हमारा सही हो जाएगा। हमारा एरर पार्ट है A, answer is A. Question number 8, if any of founding fathers of our constitution was to return to life for a day, his opinion of our amendments would be interesting. ये थोड़ा लंबा सा सेंटेंस है, इसमें एरर का है। इस सेंटेंस में हम समझ रहे हैं कि ये हाइपोथेटिकल बात है, यानी कि जो गुजर चुके हैं, जो एक्सपायर कर चुके हैं, वो दोबारा नहीं आ सकते, तो हम इसकी कल्पना कर रहे हैं। ये गुजरी हुई बात है, इसकी हम कल्पना कर रहे हैं, तो ये हाइपोथेटिकल सेंटेंस है। जब कभी भी अनफुलफिल्ड विश, डिज़ायर, विश उसको एक्सप्रेस करने की बात हो तो हम हमेशा उसमें वेयर का यूज़ करते हैं, W E R E where. इस सेंटेंस में हमने क्या यूज़ किया है? वॉज। इसकी जगह हमें यूज़ करना है वेयर, यहाँ हम यूज़ करेंगे वेयर, तो ये पार्ट हमारा सही हो जाएगा। तो एरर पार्ट हमारा A, answer is A. Question number 9, under no circumstances did he prosper as business consultant since his arrival in America 20 years ago. ये भी थोड़ा लंबा सा सेंटेंस है, इसमें एरर कहाँ है? अंडर नो सर्कमस्टांसेस सही है। डिड ही प्रॉस्पर, डिड के अकॉर्डिंग हमने वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ किया, ये भी सही है। एज बिजनेस कंसल्टेंट, सिंस, आगे हम क्या देख रहे हैं कि हमने सिंस को यूज़ किया। सिंस का यूज़ कहाँ होता है? हमने आपको बताया था रूल वाले वीडियो में कि सिंस का use present perfect, present perfect continuous, past perfect and past perfect continuous tense में करते हैं। यहाँ हमने सिंस को कहाँ यूज़ किया है? Did he prosper, simple past में, सिंपल पास्ट में हम सिंस को यूज़ कर रहे हैं। सिंपल पास्ट में हमें कभी भी सिंस को नहीं यूज़ करना, हमेशा याद रखें, इसे नोट कर लें कि सिंपल पास्ट टेंस में सिंस का यूज़ नहीं होगा। ये चार टेंस जो अभी हमने आपको बताया सिर्फ उसी में हम सिंस का यूज़ करेंगे। तो हमारा एरर पार्ट है बी, यहाँ हम क्या यूज़ करेंगे? हैज़ ही प्रोस प्रोस्पर्ड, क्योंकि हैज़ के साथ हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, यहाँ हम प्रॉस्पर नहीं यूज़ करेंगे, प्रॉस्पर्ड, तो ये पार्ट हमारा सही हो जाएगा। Under no circumstances did he prosper, इसकी जगह हम हैज़ ही प्रॉस्पर यूज़ करेंगे। The answer is B. Question number 10, she asked me to look at the dreadful letter she has got and asked how she should reply to it. इस सेंटेंस में बीते हुए समय की दो घटनाओं का जिक्र है। She has got, यहाँ हम हैज़ यूज़ करें। बीते हुए समय की दो घटनाओं का जिक्र हो तो जो घटना पहले घटी उसके लिए पास्ट परफेक्ट टेंस और जो घटना बाद में घटी उसके लिए सिंपल पास्ट का यूज़ करते हैं। यहाँ चिट्ठी पाने का काम पहले हुआ, लेटर पहले मिला, उसके बाद की घटना she asked, उसके बाद उसने पूछा, तो पूछने की बात बाद में हुई और लेटर मिलने का काम पहले हुआ, तो जो पहले हुआ उसको हम पास्ट परफेक्ट टेंस में लिखेंगे, या हम हैज़ की जगह क्या यूज़ करेंगे, हैड। लेटर पहले मिला यानी कि she had got, she asked, उसने बाद में पूछा। दूसरी घटना है she asked, तो उसे हम सिंपल पास्ट में लिख रहे हैं, ये सही है, तो हमारा एरर पार्ट है C, answer is C. Question number 11, I knew our college library was run chaotically, but recently did I discover how bad the situation is. ये सेंटेंस किस फॉर्म में है? वाज, डिड, ये हमें बता रहा है कि सेंटेंस हमारा पास्ट फॉर्म में है। तो आगे हम क्या यूज़ कर रहे हैं? How bad the situation is. Past की घटना को बताने के लिए हम इसका प्रयोग कभी नहीं करते हैं। इसका जो ये प्रयोग करें ये हमारा एरर है। इसकी जगह हम क्या यूज़ करेंगे? वाज, तो ये पार्ट हमारा सही हो जाएगा। How bad the situation was, तो answer is D. Question number 12, no sooner did the ship touch the shore than a soldier of 10th battalion leaped into the water. इस सेंटेंस में कहाँ एरर है? No sooner did, did use कर रहे हैं। याद रखिए कि डिड का कैसे यूज करना है। डिड द शिप टच, आगे हमने जो वर्ब यूज किया, गलती हो गई ना, टच यूज किया, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज कर लिया। डू डज डिड के साथ हमेशा हमें वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करना है, या हम टच लिखेंगे, ये हमारा गलत पार्ट है। इसकी जगह हम क्या यूज करेंगे? टच। डिड के साथ हमें वर्ब टच यूज करना है, तो ये पार्ट हमारा सही हो जाएगा। Then a soldier of 10th battalion, सही है ये। लिफ्ट इनटू द वाटर, ये भी सही है। तो हमारा एरर पार्ट है B, answer is B. Question number 13, I am working at my present job since the day a son was born to my brother. ये सेंटेंस किस टेंस में स्टार्ट हो रहा है? I am working, present continuous, at my present job.
आगे हम क्या यूज़ कर रहे हैं? सिंस यूज़ कर रहे हैं। किसके लिए? तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस के लिए। हमने अपने रूल में पढ़ा था कि सिंस का यूज़ कहाँ करना है, प्रेजेंट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट या फिर प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। हमने यहाँ सिंस को कहाँ यूज़ किया? प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस के साथ। यहाँ हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में स्ट्रक्चर बना रहे हैं, ये गलत है, इसे हम प्रेजेंट परफेक्ट में यूज़ करेंगे। I have work, present perfect tense. तो ये सिंस का प्रयोग जो है वो सही होगा। तो ये हमारा एरर पार्ट है, I am working की जगह I have work करेंगे तो ये पार्ट सही हो जाएगा। एरर पार्ट है A, answer is A. Question number 14, yesterday when the teacher saw the students making a noise he punished them. Yesterday यानी बीता हुआ समय, ये पास्ट टेंस में है। When the teacher saw, again हम पास्ट फॉर्म यूज कर रहे हैं, टीचर ने देखा, सिंपल पास्ट टेंस में ये making a noise he punish them. Sentence हमारा पास्ट की यानी बीते हुए समय की बात कर रहा है, तो आगे भी हम पास्ट टेंस ही यूज करेंगे। यहाँ जो हम पनिश यूज कर रहे हैं, ये पनिश वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है जो पास्ट टेंस में कभी भी नहीं यूज होता। तो यहाँ हम क्या यूज करेंगे? पनिश की जगह, यहाँ हम पनिश की जगह पनिश्ड यूज करेंगे, वर्ब का सेकेंड फॉर्म, क्योंकि ये सिंपल पास्ट टेंस में होगा तो ये पार्ट सही हो जाएगा। तो हमारा एरर पार्ट है C, answer is C. Question number 15, 4 days passed since I came to my hometown on vacation. 4 days passed, ये वर्ब का सेकेंड फॉर्म सब्जेक्ट के साथ, यानी कि ये हमारा कौन सा सेंटेंस है, कौन सा टेंस है? Simple past. सिंस आई, ये सिंस जो हम यूज़ कर रहे हैं, जस्ट इसे फाइंड आउट करना है कि हमने सिंस क्यों यूज़ किया। जब हमारा फर्स्ट सेंटेंस, फर्स्ट क्लॉज जो है, सेंटेंस का पहला क्लॉज जो है वो सिंपल पास्ट में है, तो हम सिंस क्यों यूज़ कर रहे हैं? सिंस का यूज़ अभी जस्ट हमने आपको बताया कि सिंस का यूज़ किस किस टेंस में होता है। सिंपल पास्ट में सिंस का यूज़ कभी नहीं होता। अगर हम सिंस यूज़ कर रहे हैं तो या तो हम प्रेजेंट परफेक्ट या पास्ट परफेक्ट यूज़ करेंगे, या फिर present perfect continuous, past perfect continuous. तो यहाँ हम पास्ट के पहले क्या यूज़ करेंगे? हैव। पास्ट के पहले अगर हम हैव का यूज़ करेंगे तो ये पार्ट हमारा सही हो जाएगा। 4 days have passed since I came to my home town on vacation. तो हमारा एरर पार्ट है ए, आंसर इज ए। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe जरूर करें। Thanks for watching.